एवरीबॉडी, मैं सभी का स्वागत करता हूं physics gyaan mukesh nayak चैनल पे। मैंने कल लाइव सेशन लिया था और उस लाइव सेशन में सभी स्टूडेंट एक कमेंट कर रहे थे कि क्या सर 180 प्लस करने के लिए, 180 प्लस लेने के लिए क्या कोई स्टडी प्लान हो सकता है, उसके लिए mht cet के लिए कौन-कौन सी बुक्स इस्तेमाल करना पड़ेगी, कैसी पढ़ाई करना पड़ेगी, इन सभी के लिए इस वीडियो में मैं डिस्कशन करने जा रहा हूं। तो सबसे पहले स्टूडेंट, आपको जो टारगेट है, हमारी Eklavya Batch है, इसमें आपको mht cet 2021 के लिए हम लोग हर स्टूडेंट को, मैक्सिमम स्टूडेंट को इसकी अप्रोच देने वाले। सर क्या अप्रोच है बताओ। सबसे पहले स्टूडेंट आपको मैं एक इंटरव्यू देने वाला संडे को, जो स्टूडेंट को यहां पे 99.91 परसेंटाइल मिले हैं, जिसको सीओपी कॉलेज है ना, college of engineering Pune college मिला है, और वो भी सीएस ब्रांच, इन स्टूडेंट का है ना मैं एक इंटरव्यू रख रहा हूं संडे को, ताकि सभी बच्चों को इसका बहुत बड़ा एक फायदा हो सके। तो चलो स्टूडेंट, पहले आपको तो ये अप्रोच देने से मतलब उसने कौन से बुक्स इस्तेमाल किए थे, क्या क्या की थी, कैसे पढ़ाई करना चाहिए, कौन सी चीज के अप्रोच चाहिए, इन सभी के बारे में चर्चा होने वाली है। तो सबसे पहले स्टूडेंट, इसके लिए टेक्स्ट बुक आपको रीडिंग करना पड़ेगी। बच्चे क्या कर रहे हैं कि mht cet करना है इसलिए टेक्स्ट बुक रीड नहीं कर रहे, उनको लगता है बोर्ड तो कैंसिल होने वाला है, बोर्ड कैंसिल हुआ तो पढ़ के क्या फायदा है। तो ये सबसे बड़ी गलत फहमी निकालनी है आपके मन से। क्यों, मैं बताऊंगा आपको टेक्स्ट बुक रीडिंग की इंपॉर्टेंस है, थोड़ा सा यहां पे आपको एनालिसिस करके देता हूं। सबसे पहले स्टूडेंट केमिस्ट्री का यहां पे हम लोग एग्जांपल लेने वाले हैं, और दूसरा जो है मैथ्स का। आपको अगर अरिहंत पब्लिकेशन की एक बुक है मार्केट में, अगर किसी के पास है तो देख लेना, इसमें केमिस्ट्री में as line to line MCQs उठाते हैं, बस लाइन टू लाइन एमसीक्यूज उठाने की चांसेस होते हैं। और ऐसा ही केमिस्ट्री का पेपर होता है, टेक्स्ट बुक के अंदर की ही आपको क्वेश्चंस एमसीक्यूज आते, ध्यान देना है। उसके बाद में मैथ्स की जो एक्सरसाइज या मिसलेनियस जो भी एग्जाम्पल दिए गए हैं, उसी एग्जाम्पल को उठा के 2 मार्क के लिए क्वेश्चंस आपको चिपकाते हैं वहां पे, इस बात पे ध्यान देना। मतलब जो बच्चे अगर text book line to line, आपको एक एक लाइन पता होना चाहिए स्टूडेंट, हर लाइन का मीनिंग पता होना चाहिए, उसका नॉलेज भी गेन होना चाहिए। मैं श्योर गारंटी बोलूंगा इसमें 50 आउट ऑफ 50 आ सकते हैं नंबर्स, और मैथ्स में भी 100 आउट ऑफ 100 नंबर आने के चांसेस। सर आप तो फिजिक्स पढ़ा तो फिजिक्स के बारे में बताओ, आप इसको क्यों बता रहे? तो बताऊंगा क्योंकि मेरा टारगेट है 180 प्लस आपको यहां पे मतलब अप्रोच देना है मुझे। तो थर्ड नंबर पे हम लोग फिजिक्स की बात करते हैं और बायोलॉजी की वही कहानी है, अगर इसके ऑप्शन में बायो भी करोगे तो भी चलेगा, ठीक है। फिजिक्स में क्या है प्रॉब्लम, आपको टेक्स्ट बुक भी रीडिंग करना पड़ती है, टेक्स्ट बुक से क्या मिलता है सर? टेक्स्ट बुक से आपको एक तो नॉलेज मिलती है, इसके एप्लीकेशन बेसिस मिलती है, फार्मूलेज मिलते हैं, करेक्ट है, डेरिवेशन बेसिस मिलती है। तो इससे क्या होता है, अगर नॉलेज रहा, अगर नॉलेज रहा तो स्टूडेंट आप लोग इसके एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हो, अदरवाइज सॉल्व नहीं कर सकते। अब कुछ स्टूडेंट क्या होते हैं, मैं एक एग्जांपल आपके सामने रखना चाहता हूं कि मैंने एक लाइव सेशन में एक सवाल उठाया था। सवाल क्या उठाया था, ऑक्सीलेशन का, यहां पे फाइव साइन है ना हंड्रेड पाई, सॉरी टेन पाई था, टेन पाई टी है ना, यहां पे दिया था। ये इक्वेशन किससे मैच करता है, तो ए साइन ओमेगा टी है ना, प्लस लिखने की जरूरत नहीं, ठीक है, ये इक्वेशन है। अब मुझे बताओ ओमेगा की जगह पे क्या लिखा है मैंने, तो ओमेगा के जगह पे लिखा है टेन पाई। अब ये स्टूडेंट को पता नहीं था कि इसकी निकलनी थी फ्रीक्वेंसी, आपको फाइंड फ्रीक्वेंसी करना है। तो ये सिंपल नॉलेज है यार, ओमेगा का रिलेशन फ्रीक्वेंसी के साथ होता है ट्वाइस पाई एन। बात समझ में आ रही है? तो मैंने रख दिया यहां पे, तो ये स्टूडेंट हो गया कंफ्यूज। उसने पूछा कि सर ये कहां से आया, मतलब मैं आपको एक अप्रोच बता रहा हूं, इससे भी थोड़े टफ होते हैं। आप बोलेंगे सर इतनी इजी लेवल होती है क्या एग्जाम, तो इसका भी एक एनालिसिस होने वाला है कि कौन से लेवल पे एग्जाम होती है, कौन से सवाल सोर्स ऑफ क्वेश्चन कहां से उठा सकते हैं, इनके ऊपर भी बात होने वाली। वीडियो को एंड तक देखना बहुत जरूरी है। अब देखो सिंपल सी बात है, पाई से पाई को मारवा दो, ये हो गया फाइजा, मतलब फ्रीक्वेंसी फाइव हर्ट्ज है। अब ये एमसीक्यू आता है क्या सर इतना इजी? आंसर है हाँ। प्रूफ कहां है सर? पास्ट ईयर के पीवाईक्यू क्वेश्चन देख लेना, श्योर गारंटी है कि ये क्वेश्चंस आते हैं बोल के। अब ये क्वेश्चन कितने मार्क्स के आते हैं, कौन सी लेवल होती है? तो सबसे पहले स्टूडेंट मैं जो अभी आप लोगों को यहां पे जो क्वेश्चंस को मैं हल करके दे रहा था उसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं हम लोग। यहां पे मैं फिजिक्स की लेवल की बात करूंगा। यहां पे तीन लेवल की जाती है, लेवल नंबर वन, लेवल नंबर टू, ठीक है, और लेवल नंबर यहां पे थर्ड। इसमें लेवल नंबर वन पे पंद्रह क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि हर स्टूडेंट जो सही में रेगुलरली लेक्चर्स करता है, सिंपल सिंपल कॉन्सेप्ट पता होते हैं उनको, ठीक है, कि जैसे कि आपको फ्रीक्वेंसी, जैसे अभी के जो हल्के फुल्के क्वेश्चंस होते हैं जो कि हर बच्चा सॉल्व कर सकता है, इस पे आपको पंद्रह सवाल होते हैं, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन पेपर उठाओ, आपके पास क्वेश्चन पेपर हो सकते हैं, नहीं तो कहीं पीडीएफ फाइल में मिलते तो देख लेना। श्योर कोई भी क्वेश्चन पेपर उठा, हाँ इसके लिए आपको है ना हर चैप्टर लाइन टू लाइन पढ़ना बहुत जरूरी है। श्योर मैं गारंटी दूंगा, एक मिनट तो छोड़ो यार, आपको तीस सेकंड में सॉल्व कर सकते, ऐसे पंद्रह क्वेश्चन हो सकते हैं अगर आपकी मतलब बुक्स अच्छी की हो तो। ओके सर, लेवल नंबर टू पे आप लोगों को मिडल लेवल के क्वेश्चंस होते हैं जिसके अंदर आपको मतलब इजीली फार्मूले यूज करके कर सकते हैं। इसमें फार्मूले को और कॉन्सेप्ट को दोनों को ऐड किया जाता है। जैसे कि मैंने अभी अभी आपके सामने एक एग्जाम्पल प्रूफ बोल के दिया था, या मैं लाइव सेशन में ले रहा हूं, इसकी फिलहाल में तैयारी चालू है स्टूडेंट हमारे। कितने क्वेश्चन है यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं, सॉरी यहाँ पे 20 क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि क्यों आएंगे मैं बताऊंगा, इसका रीजन है मेरे पास। 35 क्वेश्चन जो है ये हर स्टूडेंट ले सकता है, मैं गारंटी दे रहा हूं आपको। जिन्होंने टेक्स्ट बुक पढ़ी है, टारगेट, मार्वेल, अरिहंत, ठीक है, पीएल, पीएन, इसके अदर देखो कोई भी बुक्स लो ना, एमसीक्यूज को है ना यार घुमा फिरा के पूछने की आदत होती है, बस दूसरा कुछ नहीं। जिनकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी है, जिन्होंने नॉलेज गेन किया है, वो स्टूडेंट 100% क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। सर लेवल थर्ड, ये थोड़े हार्ड होते हैं, 15 क्वेश्चंस होते हैं इसमें। इस 15 क्वेश्चंस में आप लोगों को थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है। क्या होता है एक्चुअल में क्वेश्चंस के अंदर सब क्वेश्चंस होता है, मतलब कोई चीज डायरेक्टली नहीं पूछेंगे। जैसे कि मुझे पीरियड निकालना है तो पीरियड नहीं देंगे उसमें डायरेक्टली, ऐसा नहीं करेंगे कि चलो आपको ओमेगा की वैल्यू टू रेडियन पर सेकंड दी है, आपको पीरियड निकालना है तो ट्वाइस पाई बाय अपन ने कर दिया दो, दो से दो मर गया सर, 3.14 सेकंड। नहीं, ऐसा नहीं होता है। उसमें और बहुत सारे प्रोसेसेस होती है जिससे हम लोगों को हमारा माइंड इस्तेमाल करना पड़ता है, प्रेजेंस ऑफ माइंड होना चाहिए। तो ऐसे इसमें से भी मैं दो चीजों पे एनालिसिस करना चाहता हूं। इसमें से नियर अबाउटली 8 या 10 क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि जो थोड़े से कम लेवल होते हैं, लेकिन जो नियर अबाउटली इसमें से जो 5 या 7 क्वेश्चन बोल सकते हैं, है ना, यहां पे 5 या 7 टू 5 क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि जो जे डबल ई मेन के ऊपर से भी जाते हैं, मतलब इससे ज्यादा अप्रोच होने चाहिए। मतलब 5-6 क्वेश्चंस के लिए आपको एक्स्ट्रा एफर्ट्स करना पड़ते हैं। अब एक्स्ट्रा एफर्ट्स करना कैसे है सर, क्या करना पड़ेगा? उसके लिए आपको टेक्स्ट बुक भी पढ़ना पड़ेगी, टारगेट, मार्वेल और PYQ past year MCQ solve करना पड़ेंगे। इसके अलावा अगर आपके पास जे डबल ई मेन की कोई तैयारी कर रहे हो या एस सी वर्मा हो, डीसी पांडे सर की बुक्स हो, बहुत बढ़िया बढ़िया बुक्स है, जो बच्चे जे डबल ई की तैयारी कर रहे हैं, श्योर एंड शॉर्ट ये सवाल 15 के 15 सवाल कर सकता है। तो सर क्या हम लोग यहां पे कितने नंबर लेना चाहिए? तो मैं आपको बता दूं बच्चों, आपको फिजिक्स में 40 टू 45 मार्क लेना चाहिए एज पर माय व्यूज, ठीक है। मैथ्स में आपको मैंने बता दिया, केमिस्ट्री में भी आप लोग नियर अबाउटली 50 आउट ऑफ 50 और मैथ्स में भी ले सकते हो, ठीक है। तो ऐसे करते करते हम लोग यहां पे 180 के प्लस अप्रोच ले सकते हैं। सर 180 की कितने परसेंटाइल होते हैं, एक सवाल हो सकता है। तो 180 के आपको 99 है ना 60 प्लस परसेंटाइल हो सकते हैं। वो डिपेंड होता है आपकी कौन सी शिफ्ट है। देखो कभी कभी 178 वाले को भी 100 परसेंटाइल हो सकते, कभी कभी 185 वाले को भी 100 परसेंटाइल नहीं मिल सकते। वो डिपेंड होता है उस बैच का पेपर कितना टफ है, कितने स्टूडेंट है और पीसीएम ग्रुप या PCB ग्रुप है। ये सभी चीजों के ऊपर वो ओवरऑल मतलब ओवरऑल वहां पे क्या किया जाता है, मतलब कैलकुलेशन किया जाता है और ये कैलकुलेशन के बेसिस पर 100 परसेंटाइल होते हैं। तो आप लोगों को सबसे मेन काम करना है टेक्स्ट बुक पढ़ना है। टेक्स्ट बुक पढ़ने के बाद अब देखो मैं एक बात बताता हूं स्टूडेंट को कि फिजिक्स कैसे पढ़ना चाहिए। मतलब फिजिक्स पढ़ना ये बात नहीं है कि सर मैंने लॉ याद कर दिए, मुझे डेरिवेशन बहुत अच्छी तरह से आते हैं, मैं बिल्कुल रट्टा मार के रख दिया मैंने, नहीं। देखो मैं एक एग्जांपल के ऊपर एक बात बताता हूं स्टूडेंट आप लोगों को कि वहां पे बॉयज लॉ है, चार्ल्स लॉ है। मैं चार्ल्स लॉ का एग्जाम्पल मेरे घर में मैं बनाता हूं। जैसे कि हम लोग दूध लाते, गैस पे रखते हैं, टेम्परेचर बढ़ने से क्या होता है, दूध उबलता है, ऊपर आता है ना, मतलब आता है कि नहीं। तो मैंने लॉ तैयार किया स्टूडेंट, क्या तैयार किया मैंने कि टेम्परेचर बढ़ने से वॉल्यूम बढ़ता है, हो गया भैया चार्ल्स लॉ। जब तक ये अप्रोच खुद के अंदर नहीं लाओगे तब तक कोई फायदा नहीं। मतलब मैं मेरे सराउंडिंग में फिजिक्स को कहां चिपका सकता हूं, कौन से एग्जाम्पल उठा सकता हूं, बात समझ में आ रही है। मेरे घर में अब भी ऊपर फैन लगा वाला है, फैन में मैं फिजिक्स लगाता हूं। क्या कैपेसिटर, कैपेसिटर का काम क्या है सर? तो उसमें तो फिजिक्स, फैन में तो हर चीज फिजिक्स की है, लेकिन कैपेसिटर तो कैपेसिटर जब पढ़ रहा हूं ना तो उसका काम होता है धक्का देना। मतलब कोई भी चीज चलने के लिए क्या लगती है, बहुत ज्यादा एनर्जी लगती है, तो एनर्जी वो स्टोर करता है, जब लगता है तब फटाक से एनर्जी प्रोवाइड करता है। मतलब मैंने यहां पे धक्का देने का काम जो मैंने मेरे दिमाग में सोच लिया, तो ये अप्रोच होना चाहिए। मैं गड्डी चलाता हूं टू व्हीलर, इसकी स्पीड क्यों चेंज होती है? तो गड्डी को क्या होता है, एक्सेलरेटेड, क्या करता है वो, स्पीड को बढ़ाता है। तो ये चीज की जब तक मेरे गड्डी मेरी गड्डी है मेरे दिमाग में, उसके बाद में मेरे दिमाग में एक्सेलरेटर है, ये चीजें जब तक आपके सराउंडिंग तैयार नहीं करोगे फिजिक्स की, तब तक कुछ कर नहीं पाओगे। रट्टा मारने से भूलने वाले हो। अगर आपको अप्रोच चाहिए तो इस तरीके से फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, मैथ्स की नहीं लगती, लेकिन इन चीजों की आपको सराउंडिंग के साथ खेलना पड़ेगा, उसके एग्जाम्पल चिपकाना पड़ेंगे। हर चीज का एग्जाम्पल श्योर एंड शॉर्ट मिलेगा बच्चों आपको। तो यही है, जैसे सीलिंग फैन हो तो आप बोलेंगे हॉरिजॉन्टल सर्कल है सर, टेबल फैन है वर्टिकल मोशन है, तो लोएस्ट पॉइंट पे कितनी वेलोसिटी होती, जैसे कि किसी ने पूछा मिनिमम कितनी स्पीड चाहिए, तो मैंने इसके लिए फार्मूला दिया था फाइव आर जी, यहां पे आर थ्री आर जी है और यहां पे v is equal to R G. ये फार्मूले कहां से ले आए? ये बुक्स में कहीं फार्मूला नहीं मिलने वाला, मैंने खुद ने फार्मूला बनाया। क्या फार्मूला बनाया सर आपने बता? तो root of R G bracket में three plus two cos theta, ये कहीं फार्मूला नहीं मिलेगा, चिपका दो एग्जाम्पल। देखो जीरो है यहां पे, अरे पार्टिकल वही है ना अपनी जगह पे। Cos zero one, one multiply two, two, two plus three five, five multiply R G, देखो फाइव आर जी, यहां पे 90, देखो यहां से यहां चल गया 90, 90 एंगल है ना ये, कॉस 90 0, 0 से मल्टीप्लाई 0, 3 मल्टीप्लाई आर जी, आर जी, खत्म किस्सा। अब यहां से लोएस्ट से हाईएस्ट जाओ, कितना हो रहा है बच्चों हाफ सर्कल, कितना 180, कॉस 180 माइनस 1, 3 में से माइनस टू गए, क्योंकि 2 मल्टीप्लाई माइनस 1 माइनस 2, 3 में से माइनस टू गए, दो, तीन से दो गए, अरे ये सिंपल कैलकुलेशन है, 1, 1 मल्टीप्लाई आर जी, आर जी है। बच्चों ये फार्मूला दिमाग में रखना पड़ेगा, ये आइडिया डेवलप जब तक नहीं करोगे तब तक फिजिक्स में टिक नहीं पाओगे, तब तक आपकी ये जो अप्रोच है ना 180 की नहीं मिलने वाली। तो आपको मैं आपको दोबारा बोल रहा हूं, 40-45 तक मार्क लेना है आपको। केमिस्ट्री में आपको मिनिमम टू मिनिमम 45 लेना पड़ेंगे, मैं मिनिमम की बात कर रहा हूं स्टूडेंट। और मैथ्स में कम से कम आप लोगों को, मैं कम से कम की बात कर रहा हूं, 90-95 लेना पड़ेंगे तो ही आप यहां पे टिकने वाले हो। देखो ये गए कितने 17, मतलब यहां पे आपको 95 लेना पड़ेंगे तो ही आपको 180 प्लस मिलने वाले हैं। तो इस तरीके से आपका प्लान, आपका कॉलेज अभी से आपको कौन सा कॉलेज अचीव करना है, क्या एम है, ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा, तो ही बच्चों ये नंबर्स मिलते हैं। नहीं तो मुझे कौन सा कॉलेज लेना है पता ही नहीं है, मेरा एम क्या है, हाँ इंजीनियरिंग करना है, कहां करनी है भैया, जिस कॉलेज में ताला लगाए वहां पे करना है या सीओपी में करना है, ये आपको डिसाइड करना है। तो चलो बच्चों इसी तरीके के साथ मैं ऐसे ही मोटिवेशनल और कुछ स्टडी प्लान के मैं वीडियोस लाते रहूंगा। तब तक आपको करता है bye and thanks for watching this video and best luck for your study and your future plan.